हेलो फ्रेंड्स वाइट यान यट कटिंग एंड स्टिचिंग चैनल में आपका स्वागत है आई आज मैं आपको बताऊंगी कि जो हमारी बुक्रम होते हैं उसके उपर हम गोल गले की कटिंग कैसे कर सकते हैं और यह लेखे उसके लिए मैंने बुक्रम ले ली है क्या होता न हैं तो कई कई बार हमारे पास बुक्रम के में गले नहीं होते हैं तो हम सोचते हैं कि हम कैसे हम गोल गला की कि कटिंग जादा तर भाइज पैनते हैं कोई उसे ज्यादा भी चोड़ा पैनते हैं ठीक है तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करेंगे यह देखे मैं यह दो-इंच का चोड़ा बना रही हों तो यह देखें जो खोलेंगे इसको हम तो 400 कि चोड़ाई हो जाएगी तो यहां से इस तरह से मैंने 2 एंच के उपर एक निसान लगा दिया है और इसके बाध हमें यह क्या करना है इसकी लंबाई देखेंगे कि हमें इसकी लंबाई कितनी चाहिए है हम साथ इंच का बनाएंगे या साड़े साथ का या आठ इंच का उसके इसाब से ठीक है तो मैं यह बनाऊंगी साथ इंच का यह देखें इस तरह से तो हम इसकी लंबाई को किस तरह से मापेंगे इस तरह स से ठीक है अब हमें यहां एक निसान लगा दिया है कि देखिए इस तरह से यह मैंने निसान लगा दिया है जो मैंने यह उपर दो एंच के उपर निसान लगाया था कि उसी तरह मैं एक दो एंच के उपर यहां निसान लगाऊंगे इस तरह से मैं इसके उपर निसान लगा दिये हैं, यह जो हमारा इचि टेप होता है इसकी हम जो गोल के लिए कि वह हम एक इन से एक कम ही रखे, ठीक है यह देखे इस तरह से मैं इसकी बोलाई करें इस तरह से ठीक है ये इसकी बोलाई कर दी hen बाद देखे जो हमने ये लाइन लगाई है इसके बहार की साइड हमें क्या करना है हम एक इंस रखेंगे तो जयादा fat गलाब नहींगा हमारा ठीक है तो हम एक से कम ही रखेंगे जैसे पौनिंस के उपर हम एक सान लगाएंगे इस तरह से इसके चारों द्रफ के ऊपर निर्शान लगाएंगे इस तरह से है कि ृ इस तरह ठीक है इसके बाद अब हम इनको मिला लेंगे इस तरह से पहले क्या करना है यह बाहर वाला है यह इसकी कटिंग नहीं करनी है जो हम अर अदर वाला नियसान है इसके उपर से इसकी कटिंग करेंगे हम इस तरह से और आप एक बात का ध्यान रखिए कि कटिंग करने से पहले आप एक बार किसी अकबार के उपर कटिंग करके देख सकते हैं इसकी क्या होता ना कि आप लोग अगर शुरू में इसकी कटिंग करेंगे तो इसकी गोलाई अच्छे से नहीं बनेगी गोल गले की ठीक है तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा इस तरह से यह देखिए यह मैंने गोल गले की कटिंग कर ली है यह देखिए ठीक है यह मैंने इसकी कटिंग करती है ठीक है और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग गी हो तो इसे लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक्यूद्